ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। मैं पंडित Diwwakar Vashisht. दोस्तों, 1 मई 2024 को गुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन होने जा रहा है और गुरु बृहस्पति मेष राशि से निकल करके वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। बृहस्पति लगभग 13 महीने एक राशि में रहते हैं। ये एक बहुत बड़ा टाइम पीरियड है किसी भी राशि के लिए। और गुरु बृहस्पति को किस्मत का ग्रह कहा गया है। गुरु बृहस्पति जब एक राशि बदलते हैं तो पूरी बारह की बारह राशियों पर प्रभाव पड़ता है। आज बात करेंगे तुला राशि वाले जातकों की कि बृहस्पति के राशि परिवर्तन करने से तुला राशि के जातकों पर क्या प्रभाव आने वाला है। दोस्तों, तुला राशि वाले जातकों के लिए सबसे पहले यह बात समझ लेनी है कि गुरु बृहस्पति का ये परिवर्तन कहीं ना कहीं उनके जीवन के अंदर संघर्ष डालने वाला है। क्यों? क्योंकि बृहस्पति उनकी राशि से आठवीं, आठवें घर में गोचर करेंगे। अष्टम भाव जो कि आयु भाव है, अष्टम भाव जो कि गुप्त विद्याओं का भाव है, गुप्त योजनाओं का भाव है। दोस्तों, तुला राशि के जातक जिन पर 1 मई से आठवीं बृहस्पति प्रारंभ होगी, आठवीं बृहस्पति व्यक्ति को धन के लिए बहुत कष्टकारी मानी जाती है, शारीरिक कष्ट देने वाली होती है, पारिवारिक समस्याओं को पैदा करने वाली होती है। यह कदम फूक फूक के चलने वाला है। आपको सतर्क रहने की जरूरत है। किसी भी जान पहचान, मित्र, बंधु, बांधव से आपको सतर्क रहना है। कोई भी कागज बिना पढ़े साइन नहीं करना है। यात्रा के दौरान भी सतर्कता रखनी है। किसी अनजान व्यक्ति पर भरोसा नहीं करना। इसी के साथ अपने स्वास्थ्य पर पूरा का पूरा ध्यान देने की जरूरत है, क्योंकि इस समय स्वास्थ्य बिगड़, बिगड़ सकता है। ससुराल के साथ आपके संबंध खराब होने की उम्मीद है। दोस्तों, अष्टम भाव में बृहस्पति के गोचर करने की वजह से आपका रुझान जो होगा वो गुप्त विद्याओं की तरफ होगा। ज्योतिष, तंत्र मंत्र, इस तरह की जो गुण रहस्य वाली क्रियाएं होती हैं, विद्याएं होती हैं, इन पर आपका ध्यान जाएगा। आप किसी रिसर्च में हैं, यदि आप पढ़ रहे हो और रिसर्च में हो, तो ये समय आपके लिए रिसर्च के लिए बहुत अच्छा होगा। आप अच्छी रिसर्च कर पाओगे, आप खोज कर पाओगे उन चीजों की जो दूसरों के लिए संभव नहीं थी। लेकिन ये वक्त थोड़ा सा कष्ट देने वाला है, तो आपको इस बात पर पूरा फोकस करना है, पूरा ध्यान देना है।
अपने पैसे को वहीं पर खर्च करना है जहां बहुत जरूरत हो, पैसा बिगाड़ना नहीं है, क्योंकि एक साल तक पैसे की बहुत खींच पड़ने वाली है। पैसे की खींच होने के कारण आपको ऐसा लगेगा कि मैं अपनी सिर्फ जरूरतों को पूरा कर रहा हूं। आपकी सिर्फ जरूरतें पूरी होंगी इस एक साल में, ख्वाहिशें पूरी नहीं होंगी। इसी के साथ साथ घर में स्वास्थ्य खराब होने की वजह से भी आपका पारिवारिक माहौल खराब रहने की उम्मीद है। बिना किसी बात के किसी के साथ आपका झगड़ा हो सकता है। इसमें जितना हो सके आपको बचने की कोशिश करनी चाहिए। गुरु बृहस्पति आठवें घर में गोचर करेंगे और पहली पांचवी दृष्टि बारहवें घर पे खर्चे के भाव पर होगी, इसलिए आपकी व्यय की स्थिति ज्यादा रहेगी, अधिक आमदनी कम, खर्चा ज्यादा रहेगा। मैं उपाय दूंगा, उस उपाय को करिएगा, साल भर आपको आराम आता रहेगा। लेकिन हॉस्पिटल के खर्चे, कोर्ट कचहरी के खर्चे, बिना बात के खर्चों में आप उलझे रहोगे, तो इसीलिए संयम के साथ काम लेने की जरूरत है। यहीं से बृहस्पति की सातवीं दृष्टि धन भाव पे पड़ेगी। जो खर्चे आपके ऊपर आएंगे उन खर्चों के लिए आपके पास पैसा भी कुदरती तौर से आ जाएगा। यह आपके लिए एक प्लस पॉइंट है। क्यों? क्योंकि अष्टम भाव में बृहस्पति के होने पर देवीय मदद मिलती है, परमात्मा की हेल्प मिलती है। तो आपके जो खर्चे सामने आके खड़े होंगे उन्हें पूरा कराने के लिए आपको देव कृपा प्राप्त होगी और आपके वो खर्चे निपटते रहेंगे। आपको उनके लिए बहुत ज्यादा सोचना नहीं पड़ेगा, लेकिन आपके सिर्फ खर्चे निपटेंगे, आपके शौक नहीं। तो इसलिए शौक में पैसा बहुत ज्यादा व्यय मत करिएगा। परिवार के अंदर जो माहौल होगा वो थोड़ा सा नाखुश रहेगा। आपको परिवार के लोगों की बातें बुरी लग सकती हैं, लेकिन आप उनके साथ अनबन करने से बचिएगा। यहीं से गुरु बृहस्पति की नवी दृष्टि चौथे भाव सुख भाव पे जाएगी। परिवार से दूर जाकर के आपको कार्य करना पड़ सकता है। नौकरी की तलाश में घर से दूर रहना पड़ सकता है। बिजनेस यदि आप कर रहे हैं तो आपको इस समय बिजनेस में थोड़ा सा डाउनफॉल दिखाई देगा, लेकिन संयम मत खोइएगा, लगे रहिएगा। जब आप करते रहेंगे तो निश्चित तौर पे आगे आने वाले समय में आपको अच्छा लाभ दिखेगा। लगभग छह महीने के आसपास का समय आपके लिए कष्टकारी रहेगा, लेकिन छह महीने के बाद का जो समय रहेगा इसमें आप अच्छी ग्रोथ कर ले जाओगे। दोस्तों, गुरु बृहस्पति को शुभ रखने के लिए आपको मैं जो अब उपाय दे रहा हूं, इस उपाय को आपको जरूर करना चाहिए। आपको चाहिए कि प्रत्येक गुरुवार को आप धार्मिक स्थान यानी कि मंदिर इत्यादि में आठ केले, जी हां, आठ केले आप मंदिर में धार्मिक स्थानों में दान करते रहे। जब आप ऐसा करते रहोगे तो गुरु बृहस्पति के बुरे प्रभाव से आप बचे रहोगे। और तांबे के लोटे में जल लेकर हल्दी मिलाकर यदि आप रोजाना पीपल को चढ़ाओगे तो भी आप इस आठवीं बृहस्पति के दुष्प्रभाव से बचे रहोगे। मित्रों, तो ये थी जानकारी तुला राशि के जातकों के लिए कि कैसा रहेगा गुरु बृहस्पति का गोचर उनके लिए। यदि वीडियो को आपने यहां तक देखा है तो कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखिएगा। जल्दी मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। नमस्कार।